मैं हूँ ससिकान सर स्वागत करता हूँ आपको एक बार फिर से मैं अपने यूट्यूब के चैनल AACC टिटोरियल में आज मैं कलास 10 के लिए पैनॉर्मा पार्ट 2 से प्रोज सेक्षन का फर्स चेप्टर लेकर आया हूँ दे पेस फोर गिविंग और इसका मैं आपको अपने सब्दों में हिंदी में इसका सरांस बताने जा रहा हूँ तो ध्यान पुर्वक इस वीडियो को देखना है शुरू से अन तक आपको बिलकुल हमारे सब्दों में इसका सरांस समझ में आ जागा तो देखिए लिखा हुआ है पेस फॉर लिभिंग इसका हिंदी होता है जीवन जीने के लिए गती और जो पेस फॉर लिभिंग है एक इस से याद रखना ये निवन्द है पेस फॉर लिभिंग जो है इस से है जीवन जीने के लिए गती इसका हिंदी होता है और जो इसको लिखे हैं, जिसका नाम है Arcy Smart, तो मैं बता देना चाहता हूं कि Arcy Smart जो है एक British Novelist, आर्सिय चिंशन ब्रिटिश नॉलिस्ट ब्रिटेन को प्रियासकार और इन्होंने क्या किया है कि इस स्पेस पर लिविंग में आर्सिय चिंशन अपने सभी विरोधा भास अपने सभी विरोधा भास और विरोधा भास के साथ एक समकालिन समाज के उन सिधानतों को अपने सभाव के माध्यम से उसको परदसित करते हैं जो समकालिन समाज के जितने भी मुद्दे हैं उनके सब को क्या करते हैं एक छोने के लिए उन समकालिन समाज के मुद्दों को छोने के लिए एक असाधारन सभाव को परदसित करते हैं तो देखिए इसमें जैसे आपको आ जाता है मुद्दे के बारे में तो इसूज कहते हैं, मुद्दो को हम इसूज कहते हैं, और समकालिन को हम कहते हैं contemporary, याद रखना, इसा वर्ट दिया हुआ है, समकालिन को contemporary कहते हैं, और जैसे विरोधा भास को हम कहते हैं paradoxes और contradiction, paradoxes और contradictions सब विरुधा भास को कहते हैं इंगलिस में कहते हैं इन सब चीजों को चुने का एक असाधान परियास करते हैं अब चलते हैं इस पेस फॉर लिविंग में आर्शिय चिंसन ने आधुनिक आदमी के पीड़ा को पकड़ते हैं यह पेस फॉर लिविंग चेप्टर में आर्शि इड़ा को क्या करते हो कभजा करते हैं और बताते हैं कि पुरुसों चीजों और बस्तुओं की तिव्रगति पुरुसों चीजों और बस्तुओं की तिव्रगति है एक समान मनुस को कैसे प्रभावित करती है मतलब कि पुरुस क्यों चीजों और बस्तुओं की तिव्रगति ह जो change होती है how fast जिसको कहते हैं English में movement वो कैसे समार मनुस को प्रभावित करती है और इसके साथ सत यह भी बताते हैं कि यह पूर्सों पर और और बच्चों पर असमाईक दवा भी डालता है और पूर्सों पर बच्चों पर क्या करता है असमाईक दवा भी डालता है मतलब इसको कहते हैं अंडिव प्रेसर याद रखना है जो अंडिव प्रेसर मतलब समय दवावट डालता है जो मतलब की आध्वनिक यूग में जितना छमता नहीं उससे छमता से अधिक उसको कस्ट पिड़ा दे देता है अब जो लेखक है अपना निवन्द का शुरुवात जो एससे का शुरुवात जो है इस परकार करते हैं कहते हैं कि लेखक जो है एक बार जो है कुछ दिन पहले लेखक जो कुछ दिन पहले एक नाटक देखे थे उन्होंने क्या देखा था एक नाटक प्लेग, जो प्लेग देखा था नाटक वो कहा था, डावलिंग में, लेखक ने एक डावलिंग में नाटक देखा था, उसमें जो मुख पातर था नाटक का, जिसको इंगलिस में हम कहते हैं, करेक्टर, चीफ करेक्टर, जिसमें मुख पात्र था वो क्या था एंड एल्डरली एक उम्रद्राज इसको कहते हैं एल्डरली कर मर्चेंट उसमें नाटक का मुख पात्र था एक अधवैस मक्का विपारी जो आयरलाइन के छोटे से सहर में रहता था जो आयरलाइन के छोटे से एक सहर में रहता था उस नेखती का जो हिर्दे था वो बहुत ही कमजोड था जिसको बड़ी मेंनिंग होता है कमजोड को हम कहते हैं डिक्की कमजोड को हम कहते हैं देखिए उसका हिर्दे कमजोड था और उसका भतिजा जिसको हम इंगलिस में कहते हैं नेफ्यू उसका भतिजा उसे धोखा दे रहा था और उसके पत्नी जो थी वो पत्नी परतेक छुटियों पर 10 पाउंड परतेक छुटियों पर 10 पाउंड क्या कर पत्य याद रखना है लीरा उसके पत्नी को दस लीरा खज करने का एक बहुत ही अद्बुद राय था सौख था उस ब्यक्ति के बहुत सारे चिंताएं था और उस चिंताओं में अंदर ही अंदर दुख से करा रहा था पिडित था और उसके साथ एक और जो दुख वाली बात यह होता है कि उस ब्यक्ति से किसी ने कह दिया था कि एक हवाई जहाज है जो एक हजार प्रति मिल की रफ्तार से उड़ता है एक एरोपलेन के बारे में किसी ने कह दिया था उस पर उस ब्यक्ति कहता है है न यह बहुत तेज इस पर वो ब्यक्ति कह देता है किया है न यह बहुत तेज है जब इस तरह के बात को लेखक सुनते हैं तो लेखक के लिए यह जो पंक्ति था कि एक हवाई जहाज है जो एक हजार प्रति मिल की रफ्तार से उड़ता है यह पंक्ति लेखक के लिए बहुत ही नाटक का रोचक पंक्ति बन जाता है इसलिए लेखक करते हैं कि आज भी आयरलेंड में रहने वाले ये कैसे लोग हैं जो एक सचाइड को एक अलग लगत्र से पेश कर रहे हैं क्या Ireland के रहने वाले लोगों को क्या ये छोटा साही सचाई पता नहीं है कि क्या हवाई जहाज भी एक हजार प्रती मिल घंटे की रफ्तार से उड़ सकता है क्या वो लोग अभी तक इससे बाकिव नहीं है और तो और कहते हैं कि देखा आपने उस बुड़े को सचाई कहते कि लेखा को पसंद है तेजगती में होने वाला हरकते लेकिन कहते हैं कि मुझे तब तक पसंद आता है जब तक उसका अनंद लेता हूं जैसे लेखा को 90 किलोमेटर प्रति घंटा की रफ्तार से 90 माइल्स लेखा को 90 माइल्स याद रखना है 90 माइल्स लेखा को 90 माइल्स प्रतिघंटा किरफतार से कार चलाना बहुत ही अनंद आता है कार चलाने में बहुत ही अनंद आता है जब तक कि लेखक उस कार को चलाते हैं लेकिन एक सर्थ रख देते हैं कि अनंद तब तक ही आता है जब वो दुसरे के कार को चलाते हैं अपने कार को चलाते नहीं है और ल मुझे रात्री का भोजन करता हूं लंदन में और लेखक कहते हैं कि रात्री का भोजन लंदन में करना मुझे बहुत अच्छा लगता है और जो दोफर का भोजन होता है वो नीवायर्क मतलब अमेरिका में करना वो भी बहुत अच्छा लगता है एक संतुष्टी भरा क्योंकि यो कहते हैं कि मैं उस सती ही सुखों से बन्चित हो जाता हूं लिकर रुएना है जना है जो बस में बैठ कर यात्रा करने का सवारी करने का जह सुखें न tag वेशे । लेकं और कहते हैं कि जो मंध्र के किनारे लगाए जो गाड़ि लोगों को शमुदरsh कराता है उसकी वो पुजा करते हैं उसको सिवकारते हैं कि वो जो समुद्र के किनार लगे गाड़ी उसकी पुजा करते हैं और उसे सिवकारते भी हैं और लेखक करते हैं अगले पर अगराप में लेखक जो है इसी के पारवचर्चा करते हुए करते हैं कि आज हमारे पास मनर मनरंज्ञन के साधन है जिसका हम्योग कर रहे हैं जिसे हमें सुवाचारना जाहिए हमारे पुर्वज्ञा की समय में एसी मनरंज्ञ की साधन कोई था नहीं हमारे पुर्वज्ञा miseric попास है तो इसका अनंद लेना चाहिए अगले प criminal प्रेवर TOP को एक अलग जाती से वर्गी क्रित करते हैं अगले पर अगराम में लेखक जो कहते हैं कि वो स्लो थिंकर से बिलॉंग करते हैं लेखक खुद को स्लो थिंकर्स याद रखना है आपको कि लेखक जो है खुद को स्लो थिंकर्स मतलब मंद विचारत के जाती से समझ रखते हैं क्योंकि लेखा कहते हैं कि मैं उन्स जाती से समद रखता हूं। जो मंद बुधी वाला है। जिसके सोचने का जोगति है वो बहुत कम है। क्योंकि किसी वी तरह से तर्भ बुधी के परिष्छा होता है। powerSet Understanding Tech-test जिसको हम कहते हैं Intelligency Tech-test क्योंकि तर्पुदी के परिच्छा में कमंग प्राप्थ होता है उनको lowest marks याद रखना है लेखा को कमंग प्राप्थ होता है क्योंकि वैसे टेस्ट जो होता है वो खास करके जो दिमाग के गति होता है mind का speed होता है उसको क्या करता है मेजर करता है मसीन के स्पीड से जहां पर लेखक का जो मैंड का गती है वो मसीन के स्पीड के साथ पेस नहीं बना पाता है उसके साथ वो समझस नहीं बठा पाता है उसके चलते लेखक वो कमंग प्राप्त करते हैं मतलब कि सोचते सोचते उनको समय निकल जाता है और प्रस्ट छूड़ जाता है तो कमंग प्राफ्थ होता है इसके बार बता रहा है आज कहा रहा है कि हमारे जैसे जो कम सुचने वाले slow thinkers हैं वो अपने नौकरी पाने में अपने रोजगार पाने में अपने जीवन चलाने में अपंग हो गया हेली याद रखना है कि हम लोग करता है हender करते हैं जो अपने जीवन के रोजी रोटी चलाने में नौकरी काने में वुजरे्विजनेस वापर करने में क्या ओग गया है पिखाल आगे कहते हैं कि आजगार जो परिवरतन हो रहा है चीजे बहुत त्येज़ गति से हो रहा है और उस त्येज़ गति में हम लोग जैसे slow thinkers पिछड गए आगे लेखक नाटक के बाद अब लेखक keg cinema के बाद करते हैं लेखक जौ है cinema के बाद करते हैं अगले paragraph जो है उस paragraph का करते हैं कि एक cinema के द्रिस्ट के बारे में लेखक को पूरी तरह से याद नहीं आता है, लेखक उस सिनेमा के द्रिस्ट को समझ नहीं पाते हैं, और उसमें जो द्रिस्ट में जो पात्र हैं, उस पात्र के बारे में, करेक्टर्स के बारे में लेखक पुछते हैं, कि क्या वो लड़की जिसको हम कर दी और सी मतलब कि एक टॉलोंड याद रखना है एक टॉलोंड है एक लड़की का नाज टॉलोंड और एक है allealments है एंचो स θα प्राइब करने का मतलब एक लंबी लड़की है गोरी है भूरे बाल है निले आखे है एक मद्यमकार के है गोरी है भूरे बाल है निले आखे है और एक सबसे छोटी है जिसको हम ABC कहते हैं जिसको ABC आगर आप उसको हम कह सकते हैं BCA भी कह सकते हैं आपको BC भी कह सकते हैं और बताती है उसके पतनी कि उस जो फिलिम के जो हीरो ह ओसमें परवेश करता है और अपने जो ट्वी को क्या करते हैं निकालकर और क्या कर दता है तन के साथ करने लगता है उन इन करने लगतैं चल्ड़िसक करता है इंगलीज में करते हैं मतलब उसके साथ रोवांस करने लगता है लेखा करता है कि देखिए मेरे और ही साथी है जो सिनेमा में जाते हैं वो क्या करते हैं हमें वो हमसे ज्यादा तेजगती में सोचते हैं और सिनेमा में बदलते हो द्रिश्च के साथ अपने सोच के गती को मिला रहते हैं जिससे क्या अपने आपको वह comfortable महसूस करते हैं जिससे क्या है वह अपने आपको comfortable महसूस करते हैं और कर रहा है कि जो वेक्ति यह बदलते हैं दुनिया है और कर रहा है कि ऐसा नहीं कि केवल हम हमेशा high gear में ही सोच सकते हैं मतलब कि सोचने का जो हमारा ranges है अजा हमारा जो तरीका है ऐसा नहीं कि सिर्फ high gear हो सकता है हम उसको medium और में भी सो सकते हैं किसीव गेर में सो सकते हैं लेकिन जिस तरह से जीवन परिवर्तन हो रहा है रहा प्रवर्तन हो रहा है दुनिया में अध्वनी करन हो गिया है अगर हम अपने सुचने की गती को तेज नहीं करेंगे तो यह चुकाचवन्द दुनिया है जिसको हम इंग्लिस में कहते हैं हाइस ट्रीट इस तरह के चुकाचवन्द दुनिया में द्वारा साथ हमें मौका नही इसके मुख मुख जो बिंदू है उस पर चर्चा करते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए कि पूरा जो सारांस है इसका जो एसे काकिस तरस था तो देखिए इसमें मुख जो बात हो रहा है वो बदलती हुई जो तेज गति की रफ्तार है उसके बार बताया जा रहा है कि जो अ में अपने नौकरी पाने में भी असमर्थ हो जाए तो इसमें मुख बात है कि सबसे पहले जारना है कि पेस और लिभी के राइटर कौन है अबजेक्टिव आ जागा किस तरह से प्रसंदेता है देख लिजे पहले पूछ देगा कि पेस और लिभी के राइटर कौन है तो ब पुछ देगा कि उसमें उस नाटक में उस मक्का विपारी का कौन ठग रहा था तो उसके बतीजा जिसको नेफिव कहते हैं कि इसको परतेग छुटियों पर दस लीरा खर्च करने का अधूद रहा था तो उसके पत्नी के बारे मताएंगे बाइद के बारे में उस ब्यक्ति का हिर्दे कैसा था तो जिसको हम कह सकते हैं भेरी विक और इंग्लिस में और कह सकते हैं डिकी कमजोर था उस आदमी का सिकायत क्या था तो उस आदमी का सिकायत यही था कि उससे किसी ने कह दिया था कि एक हवाय जहाद है जो एक हजार प्रतिमिल के रपतार से उड़ता है इस मेल की रफ्तार से कार चलाना लेखक को अच्छा लगता है तो 90 माल्स आवर की रफ्तार से लेखक किसको पुजा करते हैं बटन समुद्र के किनारे तो जो मसीन है वो लगे हुए उसके करते हैं लेखक रातरी भोजन कहां में करना चाहते हैं तो लंदन में और सुबा का नास् से और लेखक कहेंगे पुछते हैं कौन से बेखती है जो आज जीव का चलाने में पंग है तो हैंडिकेप्ट है तो श्रोठिंकर्स और बता जाएगा कि लेखक सिनेमा में कितने लड़कियों को देखा था तो तील लड़कियां थी कौन-कौन थी A, B और C लेखक सिनेमा मे लड़कियों के बार में किसे पुछते हैं तो अपने पत्नी से पुछते हैं और जो लेखक कहते हैं कि अगर हम बदलते ही जीवन में अगर तेजगती से नहीं सोच पाएंगे तो क्या हो जाएगा हम अपने जीव का चलाने में असमर्थ हो जाएगे कौन बेखती है जो सिन सबसे कम अंग क्यों प्राप्थ होता है तो यह बताएंगे कि उनका जो सुचने के गति है वो मसीन के गति के साथ अपना गति बनाए नहीं रख पाता है इसलिए उनको कम अंग प्राप्थ तो इस तरह से बहुत सारे objectives questions पुछता है मैंने आपको पूरा हिंदी में इसका सरांस बता दिया हूँ और अगले बार जब आओंगा तो अगले chapter का वीडियो लेकर आओंगा और इसके objectives भी बताएंगे इसका objective भी लेकर आएंगे कैसे English में पुछता है objective उसको भी वीडियो ब होगा तो लास्ट में आपसे यही करना चाहूंगा कि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये होंगे तो उसको सब्सक्राइब कर ले बेल आइकन को दबा दे और लाइक से कमेंट करना ना भूले हमारा जो वार्टसप नंबर है उसको मैं बता दे रहूं इस पर आप जो कोस्चन से भेज सकते हैं 97.81, 0.82 पर आप वार्टसप करके अपना जो भी कनफ्यूजन है वो भेज सकते हैं दूर कर सकते हैं और इतना ही करना चाहूंगा